Ansune Kisse के इन पलटते हुए पन्नों में चलते हैं आज उस दौर में जब ऋषि दा ने अमिताभ से कहा, समझ होती तो तुम मेरी कुर्सी पर होती। फिल्म मधुमती के गाने का रिहर्सल चल रहा था। सलिल चौधरी अपने म्यूजिशियन के साथ रिहर्सल में व्यस्त थे। कोई पीछे से राग पीलू में कुछ गुनगुना रहा था। सलिल चौधरी का ध्यान बार-बार उस गुनगुनाहट पर चला। सलिल दा उठकर देखने आते हैं कि कौन गुनगुना रहा है। देखते हैं कि दिलीप कुमार कुर्सी पर बैठे हैं और अपनी धुन में गुनगुना रहे हैं। दिलीप कुमार को फिल्म के हर डिपार्टमेंट के काम में शरीक होने का और जानने का शौक था, इसलिए खाली वक्त में वो गाने के रिहर्सल में शरीक होने आ गए। सलिल दा कहते हैं कि रिहर्सल डिस्टर्ब हो रहा है। दिलीप कुमार अफसोस जाहिर करते हुए उनसे माफी मांगते हैं और वहां से जाने लगते हैं। तभी मधुमती के चीफ असिस्टेंट डायरेक्टर पर उनकी नजर पड़ती है। वो उनसे पूछते हैं, क्यों भाई, तुम अपनी फिल्म कब बना रहे हो? तुम मुझे अपनी कहानी सुनाने वाले थे ना? चीफ असिस्टेंट कहते हैं, अभी आपके पास समय है? दिलीप कुमार कहते हैं, हाँ सुनाओ। चीफ असिस्टेंट कहते हैं कि आपको मेरे घर चलना होगा। दिलीप कुमार खुशी-खुशी उनके घर जाते हैं। चीफ असिस्टेंट अपने कमरे का दरवाजा खोलकर लाइट जलाते हैं। दिलीप कुमार कहते हैं कि कमरे की दीवार पर टेढ़े मेढ़े चित्र बने हैं, आड़ी तिरछी लाइनें खिंची हुई हैं। दिलीप कुमार पूछते हैं, गंदी दीवारों पर सफेदी क्यों नहीं कराते? चीफ असिस्टेंट कहते हैं, ये मेरी फिल्म की कहानी है जिसे मैं सुनाने नहीं आपको दिखाने के लिए लाया हूँ। वो हैरानी से पूछते हैं, ये कहानी है या पहेली? चीफ असिस्टेंट कहते हैं, मेरी फिल्म की कहानी का ये मकान है। अलग-अलग किराएदार आकर इसमें रहते हैं और अपनी जिंदगी की छाप या रेखाएं दीवार पर छोड़ कर जाते हैं। तीन परिवारों की अलग-अलग कहानी होगी मेरी फिल्म। दिलीप कुमार कहते हैं, तीन कहानियां एक फिल्म में डालोगे तो तुम्हारी फिल्म फ्लॉप हो जाएगी। इस पर वो कहते हैं, हो जाने दीजिए, आप बस फिल्म के लिए हाँ कह दीजिए। दिलीप कुमार हाँ कह देते हैं। वो उस फिल्म के लिए एक पैसा भी नहीं लेते। उस चीफ असिस्टेंट का नाम होता था ऋषिकेश मुखर्जी और उस फिल्म का नाम है मुसाफिर। इस फिल्म में तीन परिवार उस मकान में आते हैं। पहला नवदंपत्ति यानी कि जिंदगी की शुरुआत करने वाले लोग, दूसरा बच्चे का जन्म यानी नया जीवन और तीसरा मौत। स्क्रीन प्ले के स्ट्रक्चर में शुरुआत, मध्य और अंत पर तीन कहानियां बुनी है ऋषिकेश मुखर्जी ने। सलिल चौधरी जब इस फिल्म का संगीत रचते हैं तो उन्हें मधुमती के रिहर्सल के दौरान दिलीप कुमार के राग पीलू की गुनगुनाहट याद आती है। वो लता मंगेशकर के साथ दिलीप कुमार से पहली और आखिरी गीत गवाकर ही दम लेते हैं, लागी नाही छूटे रामा चाहे जिया जाए। उनकी फिल्मों में कोई हीरो या स्टार नहीं बल्कि सिर्फ चरित्र और इंसान नजर आते हैं। यही ऋषिकेश मुखर्जी फिल्म्स की पहचान है।
राज कपूर फिल्म मुसाफिर देखने के बाद ऋषि दा के मुरीद हो जाते हैं। वो ऋषि दा के साथ फिल्म में काम करना चाहते हैं। तभी एक प्रोड्यूसर एल बी लाचमन ऋषि दा के पास ये प्रस्ताव लेकर आते हैं, आपकी अगली फिल्म के लिए पैसा मेरा और बाकी सारे फैसले आपके। ऋषिदा राज कपूर से मिलते हैं और कहते हैं कि आपके साथ फिल्म करने के लिए मैं तैयार हूँ। ये फिल्म आर के बैनर के तले नहीं बनेगी, लेकिन आपकी टीम के साथ काम करने में मुझे कोई गुरेज नहीं। राज कपूर के लेखक इंदर राज आनंद की एक कहानी ऋषिदा को बहुत पसंद आती है। राज कपूर के चहेते गीतकार शैलेंद्र गीत लिखते हैं और शंकर जयकिशन धुन तैयार करते हैं। राज कपूर और नूतन को लेकर ऋषिदा फिल्म अनाड़ी बनाते हैं। राज कपूर की एक आम इंसान वाली लोकप्रिय छवि को ऋषिदा बखूबी पर्दे पर उतारते हैं। जीना इसी का नाम है गाना पूरे हिंदुस्तान में धूम मचा देता है। अनाड़ी ऐसी फिल्म है जो हमें दूसरे के दुख दर्द को अपना दर्द मानकर सरल जिंदगी जीने की वकालत करती है। राज को तस्वीर बनाने के लिए हजार रुपए का नोट मिलता है। वो नूतन को देते हैं कि अपनी माँ का इलाज कराइए। नूतन कहती है, आपका एहसान। राज कहता है, एहसान तो अमीर लोग करते हैं, गरीब तो एक दूसरे की मदद करता है। अनाड़ी की शानदार कामयाबी के बाद ऋषिदा कभी पीछे मुड़कर नहीं देखते हैं। इन दोनों की दोस्ती इतनी गहरी हो जाती है कि राज कपूर ऋषिदा को बाबू मोशाय कहने लगते हैं। फूल और पत्थर के बाद धर्मेंद्र एक स्टार के रूप में स्थापित हो चुके हैं। उनकी छवि एक ही मैन के रूप में उभर रही है। तभी ऋषिदा उनको फिल्म मंजली दीदी ऑफर करते हैं। उसमें धर्मेंद्र एक साधारण बंगाली बाबू के रूप में नजर आते हैं। एक्शन हीरो धर्मेंद्र ऋषि दा की फिल्म सत्यकाम में एक बेहद ईमानदार इंजीनियर के रूप में नजर आते हैं, जिसका जीवन मूल्य ही उसका सत्य और ईमानदारी है। सत्तर के दशक में जब नए superstar angry young man Amitabh Bachchan का दौर शुरू होता है, उसी वक्त ऋषिदा अभिमान, मिली और आलाप जैसी फिल्में लेकर आते हैं। फिल्म अभिमान में गायक सुबीर कुमार और उमा की भूमिका निभाने वाले अमिताभ बच्चन और जया बहादुरी में स्टारडम की एक बूंद भी नजर नहीं आती। जब अमिताभ के सुपरस्टार का सूरज तप रहा था, तब भी ऋषिदा ने उनकी सफल छवि को नकार कर आलाप में उन्हें एक आम संगीत प्रेमी नौजवान के रूप में पेश किया। फिल्म चुपके चुपके के सेट पर ऋषिदा और राही मासूम रजा शतरंज खेल रहे हैं। कमेडियन असरानी सूट पहनकर सेट पर आते हैं। उनके पीछे धर्मेंद्र ड्राइवर के कॉस्ट्यूम में और अमिताभ बच्चन कुर्ता पजामा में।
ऋषिदा का असूल था कि पूरी स्क्रिप्ट वो अपने अभिनेताओं को नहीं देते थे। धर्मेंद्र हैरान हो जाते हैं कि मुझे ड्राइवर की ड्रेस क्यों पहनाई गई है, जबकि असरानी को सूट बूट। अमिताभ को भी यही परेशानी है। ऋषिदा आवाज देते हैं, धर्मेंद्र तू असरानी से क्या पूछ रहा है? अमित तुम्हें कुर्ता पजामा से क्या परेशानी है? तुम दोनों को कहानी या स्क्रिप्ट की अगर समझ होती तो तुम लोग वहां नहीं। तो ये थे अमिताभ बच्चन की जिंदगी से जुड़े कुछ किस्से। ऐसे और भी किस्सों को सुनने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Ansune Kisse को।